नमस्कार बच्चों, हम पार्ट टू MCQ कर रहे हैं जनसंचार के ऊपर। माध्यम, जनसंचार और माध्यम, ये इसमें प्रिंट माध्यम भी है। इसमें लगभग 30 MCQ क्वेश्चन मैंने बनाए थे, एकत्रित किए थे। पार्ट वन में पार्ट वन ऑलरेडी आपको पब्लिश कर चुका हूँ, ये पार्ट टू है। शुरू करते हैं, ये आखिरी पार्ट है। इसमें एंकर खबर के बारे में दर्शकों को बिना दृश्य दिखाए सीधे सीधे बताता है कि कहाँ, क्या, कब और कैसे हुआ। Phone in, anchor visual, dry anchor या एंकर बाइट। तो बच्चों, इसमें एंकर जो ऐसा करते हैं तब उसको बोलते हैं ड्राई एंकर। न्यूज, ये न्यूज वह है जो अत्यंत महत्वपूर्ण तथा तुरंत प्राप्त होती है और ये बहुत ही कम शब्दों में दर्शकों तक दर्शकों तक पहुंचाई जाती है। इसे क्या कहते हैं? एंकर बाइट, फीडबैक, इंट्रो या फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज। तो ये तो I think आपको आता ही होगा, इजी है। इसे कहते हैं फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज। ये बहुत ही कम शब्दों में दर्शकों तक पहुंचाई जाती है। विचारों का आदान प्रदान क्या कहलाता है? संचार, फीडबैक, समाचार या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों, विचारों का आदान प्रदान संचार कहलाया जाता है। पत्रकारिता की भाषा में मुखड़ा किसे कहते हैं? फीडबैक को, इंट्रो को, एंकर बाइट को या फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज को। तो बच्चों, हमें पता है फ्लैश और ब्रेकिंग न्यूज किसे कहते हैं। तो पत्रकारिता की भाषा में मुखड़ा यानी कि न्यूज शुरू होने से पहले जो स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन देते हैं उसे कहते हैं इंट्रो। जनसंचार का आधुनिकतम माध्यम क्या है? टीवी, अखबार, रेडियो या इंटरनेट। तो बच्चों, जिस माध्यम से आप ये वीडियो देख रहे हैं ये लेटेस्ट और आधुनिकतम माध्यम है, इसे हम इंटरनेट कहते हैं। किसी मुद्दे पर लिखे जा रहे लेख या फीचर में उस ताज़ा घटना का उल्लेख जिसके कारण में मुद्दा चर्चा में आ जाए या आ गया है उसे क्या कहते हैं? पेज थ्री पत्रकारिता, पीत पत्रकारिता या न्यूज़ पेग या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों, इसे हम कहते हैं न्यूज़ पेग। वह पत्रकारिता जो सरकार के कामकाज पर निगाह रखती है तथा भ्रष्टाचार का पर्दाफाश करती है उसे कहते हैं वॉचडॉग पत्रकारिता, वैकल्पिक पत्रकारिता, एडवोकेसी पत्रकारिता या खोजी पत्रकारिता। तो बच्चों, इसे कहते हैं वॉच डॉग पत्रकारिता।
पत्रकारिता का तात्पर्य ऐसे पत्रकारिता से है जिसमें फैशन, अमीरों की पार्टियों, महफिलों और जाने माने लोगों यानी कि सेलिब्रिटीज के निजी जीवन के बारे में बताया जाता है। इसे क्या कहते हैं? पीत पत्रकारिता यानी कि येलो जर्नलिज्म या पेज थ्री पत्रकारिता या न्यूज़ पैग। तो I think ये तो आप सबको पता होगा बच्चों, इसे हम कहते हैं पेज थ्री, पेज थ्री पत्रकारिता। इस पत्रकार का संबंध किसी खास अखबार से नहीं होता है, बल्कि वे भुगतान के आधार पर अलग-अलग अखबारों के लिए लिखता है। इस पत्रकार को क्या कहते हैं? अंशकालिक पत्रकार, फ्रीलांसर या संवाददाता या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसे हम कहते हैं फ्रीलांसर, जो सिर्फ पैसे के बेसिस पे किसी भी अखबार के लिए लिख सकता है। एजेंडा का को और एजेंडा किसे और क्यों कहते हैं? रिपोर्ट को, कार्यसूची को, कार्यवृत्त को या समाचार को। तो बच्चों एजेंडा जो होता है वो कार्यसूची होता है जिसमें कि हमें क्या-क्या करना है, न्यूज़ कैसे कैसे बतानी है। भारत में पहला छापाखाना कब और कहाँ खुला था? 1586 ईस्वी में गोवा में, या 1566 में, या 1558 में, या 1556 में। तो बच्चों ये याद रखना पड़ेगा आपको, 1556 ईस्वी में गोवा में भारत का पहला छापखाना, छापाखाना खुला था। किसी भी खबर को संपूर्णता के साथ पेश करने का एक जरिया क्या है? फीडबैक, एंकर बाइट, इंट्रो या एंकर पैकेज। तो बच्चों ऐसी जरिए को बोलते हैं एंकर पैकेज। रेडियो किस प्रकार का संचार माध्यम है? प्रिंट माध्यम, सांकेतिक माध्यम या ध्वनि माध्यम, या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों रेडियो जो है एक ध्वनि माध्यम है, आवाज आती है सिर्फ इसलिए। इस शब्द का सबसे पहले इस्तेमाल 19वीं सदी के उत्तरार्ध में अमेरिका में कुछ प्रमुख समाचार पत्रों के बीच पाठकों को आकर्षित करने के लिए छिड़े संघर्ष के लिए किया गया था। इसे क्या कहते हैं? पेज थ्री पत्रकारिता, पीत पत्रकारिता यानी कि येलो जर्नलिज्म या न्यूज़ पैक। तो बच्चों इसे हम याद रखना पीत पत्रकारिता यानी कि येलो जर्नलिज्म कहते हैं। वे सूचना या समाचार हैं जो घटनास्थल पर मौजूद रिपोर्टर से फोन पर बात करके एंकर दर्शकों तक पहुंचाती है। उसे क्या कहते हैं? संवाद, लाइव, एंकर पैकेज या फोन इन। तो बच्चों बड़ा इजी है, फोन इन कहलाया जाता है ये। स्टिंग ऑपरेशन किसे कहते हैं? एडवोकेसी पत्रकारिता को, वैकल्पिक पत्रकारिता को, वॉच डॉग पत्रकारिता को या खोजी पत्रकारिता को। तो बच्चों स्टिंग ऑपरेशन जो होता है आपको पता ही है, स्टिंग ऑपरेशन में किसी भी चीज़ के बारे में जो पत्रकार होते हैं या जर्नलिस्ट होते हैं वो खोजबीन करते हैं और छुप छुप के न्यूज़ निकाल के आपको दिखाते हैं, उसे कहते हैं खोजी पत्रकारिता।
समाचार के कितने ककार होते हैं? तीन, चार, छह या पांच? तो बच्चों आपने ये पाठ अगर पढ़ा है तो आपको पता होगा समाचार के छह ककार होते हैं। और बच्चों ये लास्ट MCQ क्वेश्चन है इस चैप्टर का और इस टॉपिक का और पार्ट टू का। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और कमेंट ज़रूर करना, जिससे कि मैं आपके लिए ऐसे ही और कंटेंट बना के अपलोड करता रहूँ जो आपको एग्जाम में हेल्प करे। मेरी तरफ से आपको एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। All the very best for your exams and your life. Last MCQ करते हैं। ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब हुई थी? <clears throat> उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में, उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में, उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में या उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में? तो बच्चों ये एक इंपॉर्टेंट MCQ है, याद रखना। ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना 1936 यानी कि 1936 ईस्वी में की गई थी। Thank you children for watching and have a lovely day.